हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम चित्रकला के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे। फ्रेंड्स, कल आप सभी का चित्रकला का पेपर है, जिसमें आप सभी का बहुविकल्पीय प्रश्न जो पूछेगा, आज जो प्रश्न कराने वाले हैं इन्हीं में से आपके सवाल बनेंगे। तो फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना निवेदन करते हैं कि वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में अच्छे नंबरों से पास हो सके। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला सवाल है कि हरा रंग कौन सा है। तो फ्रेंड्स, आपको बताना है कि जो हरा रंग है कौन सा रंग है। आपका ऑप्शन है प्राथमिक रंग है, गर्म रंग है, तटस्थ रंग है या द्वितीय रंग है। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे जो हरा रंग है आपके एक द्वितीय रंग है, तो इसका सही जवाब होगा डी। फिर इसके साथ में आप याद रखिएगा, जो हरा रंग होता है एक ठंडा रंग या शीतल रंग होता है। कैसा रंग होता है फ्रेंड्स? ठंडा रंग, जो आग को शीतलता प्रदान करता है। तो कौन सा रंग होता है फ्रेंड्स? हरा रंग होता है। और याद में रखिए, याद रखिएगा साथ में, हरा रंग कौन सा है? द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि बैंगनी रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है। तो फ्रेंड्स, आप इस सवाल को डायरेक्ट याद रखिएगा कि बैंगनी जो रंग होता है किन रंगों के मिश्रण से बनता है। ऑप्शन है लाल प्लस हरा से बनेगा, या हरा और पीला को मिलाने से बनेगा, या लाल और नीला को मिलाने से बनेगा, या नीला प्लस सफ़ेद को मिलाने से। देखिए फ्रेंड्स, जब ला, लाल रंग में हम नीला रंग मिलाते हैं तो आपका बैंगनी रंग मिलता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका सी। बैंगनी रंग किससे मिलेगा? लाल प्लस नीला से बैंगनी रंग मिलता है आपका। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए इसको ट्रिक्स भी याद रख सकते हैं। देखिए यहाँ पे नी लगा है तो इसका मतलब इसमें नीला होगा। ठीक है, नी मतलब नीला होगा। एक साथ में याद रखिएगा लाल रंग, तो लाल और नीला रंग से मिलकर क्या बनेगा आपका? बैंगनी रंग बनेगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, आसमानी रंग जो होता है किन रंगों के मिश्रण से बनता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन है कि लाल प्लस नीला से, या लाल प्लस सफ़ेद से, या नीला प्लस सफ़ेद से, या नीला प्लस पीला से। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका सी, नीला प्लस सफ़ेद से। देखिए फ्रेंड्स, इसको भी आप याद रखिएगा कि जो आसमान होता है उसमें नीला आपको दिखाई देता है, उसमें आप एक सफ़ेद रंग मिला देंगे तो नीला प्लस सफ़ेद कलर का जो मिलेगा आपस में रंग, तो आपका कौन सा रंग मिल जाएगा? आसमानी रंग होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए चौथा नंबर का कि शीतल रंग कौन सा है। ठीक है, जैसे ऑप्शन है लाल, पीला, बैंगनी, हरा। देखिए शीतल मतलब होता है ठंडा, यानी ठंडा रंग कौन सा होता है फ्रेंड्स? आपको अभी बताएं कि ठंडा रंग कौन सा होता है, हरा रंग को ठंडा रंग कहते हैं। और जो यहाँ पे हरा है ये कौन सा रंग है? द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। तो दूसरा द्वितीय रंग के अंतर्गत कौन सा आएगा? हरा रंग। और हरा कैसा है? एक शीतल रंग या ठंडा रंग है। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है यहाँ पे अजंता की गुफाओं की पेंटिंग किस काल की है? आपको बताना है जो अजंता की गुफा है उसमें जो पेंटिंग की गई वो किस काल की है? ऑप्शन है मुगल काल की, गुप्त काल की, बौद्ध काल की या जैन काल की। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा सी, बौद्ध काल की है। ठीक है, आपके सामने अगले नंबर का सवाल है। यहाँ पे देखिए आपका छठवां नंबर का सवाल है कि उत्तर प्रदेश के किस नगर में प्रागैतिहासिक चित्र मिलते हैं? ऑप्शन है मेरठ में मिलता है, मथुरा में या मुरादाबाद में या मिर्जापुर में। तो इसका सही जवाब होगा आपका डी, मिर्जापुर। उत्तर प्रदेश के किस नगर में प्रागैतिहासिक चित्र मिलता है? मिर्जापुर में। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। या आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि हरे रंग का विरोधी रंग, ठीक है, आप याद रखिएगा। देखिए हरा के बारे में याद रखिए, हरा एक क्या है? ठंडा रंग है। अभी आपको ऊपर प्रश्न कराए हैं। हरा एक द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है? द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। और हरा में हरा के विरोधी रंग कौन सा है? तो इसको भी आप साथ में याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स जो हरा का विरोधी रंग होता है आपका लाल होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका? ए, हरा के विरोधी रंग क्या है फ्रेंड्स? लाल है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आठवां नंबर का सवाल है कि नीला और लाल रंगों के मिश्रण से कौन सा रंग बनता है? यानी कि जब नीला और लाल को आपस में मिलाएंगे तो कौन सा रंग बनेगा? जहाँ पे ऑप्शन है हरा, नारंगी, बैगनी या पीला। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा आपका सी, बैगनी। देखिए फ्रेंड्स अभी इस पे सवाल कराए थे कि नीला और लाल, तो आपको बताया था कि जब यहाँ पे नी जुड़ा है तो इसका मतलब इसमें नीला होगा और साथ में क्या आप याद कर लीजिएगा, एक लाल रंग याद कर लीजिएगा। यानी कि नीला और लाल को आपस में मिलाएंगे तो कौन सा रंग बनेगा आपका? बैगनी रंग बनेगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि किन दो रंगों के मिश्रण से नारंगी रंग प्राप्त होता है? ऑप्शन है लाल और सफ़ेद, हरा प्लस लाल, सफ़ेद प्लस पीला या पीला प्लस लाल। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका डी। यदि पीला और लाल जब आपस में मिलाते हैं तो आपको नारंगी रंग मिलता है। इसको भी साथ में आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सभी आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो नारंगी रंग कैसे मिलेगा? पीला और लाल को जब आपस में मिलाएंगे तो आपको नारंगी रंग मिलता है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है यहाँ पे दसवां नंबर का कि अजंता की गुफाएं किस प्रदेश में है? ऑप्शन है बिहार में है, राजस्थान में है, महाराष्ट्र में या मध्य प्रदेश। देखिए फ्रेंड्स अजंता की गुफाएं में जो पेंटिंग की है की गई है किस काल की है? बौद्ध काल की है, ठीक है। इसके साथ अजंता की गुफाएं कहाँ पे है? तो महाराष्ट्र में है। तो इसका सही जवाब होगा आपका सी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है ग्यारहवां नंबर का कि कला, इसको तो आप याद रखिएगा, वीवीआई प्रश्न है, ठीक है फ्रेंड्स, कि कला शब्द किस भाषा से संबंधित है? ऑप्शन है संस्कृति से, अंग्रेजी से, हिंदी से, मराठी से। तो इसका सही जवाब होगा आपका संस्कृति, यानी कला किससे संबंधित है? संस्कृति से। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है बारहवां नंबर का कि निम्न में से ठंडे रंग कौन सा है? यानी ठंडा रंग, अभी फ्रेंड्स आपको बताया ठंडा रंग के अंतर्गत कौन सा आता है? हरा आता है। तो देखिए हरा और नीला जो है आपस में ये क्या है? दोनों ठंडा रंग है। तो इसका सही जवाब होगा आपका ए। तो ठंडा रंग या शीतल रंग कौन सा है? हरा और नीला है।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे एक समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है। तो फ्रेंड्स आपको बता चुके हैं कि समबाहु त्रिभुज में इसके तीनों भुजाएं बराबर होती है, प्रत्येक कोण बराबर होता है और प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, 60 अंश का। तो इसका सही जवाब होगा आपका सी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है प्राथमिक रंग, इसको जरूर आप फ्रेंड्स याद रखिएगा कि प्राथमिक रंग कौन सा होता है। देखिए पहले याद रखिएगा जो प्राथमिक रंग होते हैं तीन होते हैं, कितने होते हैं, तीन। देखिए ऑप्शन है लाल, पीला, नारंगी प्राथमिक रंग के अंतर्गत आएगा, या पीला, लाल, नीला आएगा, या नारंगी, हरा, बैगनी आएगा, या काला, भूरा, सफ़ेद आएगा। देखिए प्राथमिक रंग के अंतर्गत आता है पीला आता है, लाल आता है, नीला होता है। तो इसका सही जवाब आपका होगा बी। देखिए फ्रेंड्स प्राथमिक रंग को आप याद रखिएगा, ला पीला ना, ला पीना, ला पीना, ला पीना से देखिए याद कर सके, ला ला पीना, ला पीना इस तरह बोलेंगे तो ला, ला से हो जाएगा लाल, पी से होगा पीला और ना से हो जाएगा नीला। तो इस तरह ला पीना, ला पीना बोलेंगे तो प्राथमिक रंग हो जाएगा। इस तरह ट्रिक से भी आप याद रख सकते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो बारहवां नंबर का है कि सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है। तो फ्रेंड्स आप सीधे याद रखिएगा जो सफ़ेद रंग होता है उसका विरोधी रंग काला होता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका सी। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि एक त्रिभुज के कोणों का योग होता है। देखिए फ्रेंड्स जो एक त्रिभुज होता है उसके तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। यदि चतुर्भुज का आता है चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 होता है। तो एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है फ्रेंड्स, 180 होता है। इसको साथ में याद रखिएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि कौन सा रंग गर्म होता है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन है कि हरा, नीला, लाल, पीला। तो गर्म रंग का रहा है तो फ्रेंड्स आपका गर्म रंग कौन सा है, लाल है, ठीक है। तो गर्म रंग कौन सा है फ्रेंड्स, लाल। अब इस तरह भी याद रख सकते हैं, जो आग उग लगता है तो लाल कलर का होता है तो गर्मी देता है ना, तो गर्म कलर कौन सा होता है, लाल होता है। इसमें आप याद रखिएगा जो हरा रंग होता है दूसरा द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है, ठीक है। फिर इसके साथ में आप याद रखिएगा हरा क्या होता है आपका एक ठंडा रंग होता है या शीतल रंग होता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लाल रंग को याद रखिएगा प्राथमिक रंग के अंतर्गत या मुख्य रंग के अंतर्गत आता है, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए आपका अठारहवां नंबर का कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसको थोड़ा कंसेप्ट से याद रखिएगा। जैसे काली पूछा है ना, देखिए one B, two B, comma three B dot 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 nine B तक, ठीक है। यदि हम इधर से इधर बढ़ते हैं तो आपका जो रेखाएं होती काली बनती चली जाती है। तो यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार देखेंगे तो टू बी दिया है तो यहाँ पे इसका सही जवाब होगा टू बी। यदि आपका ऑप्शन में थ्री बी रहता तो इसका ऑप्शन तीन बी होता। तो जैसे जैसे ग्रेड बढ़ेगा तो आपका जो रेखाएं काली बनती चली जाएगी। इसको जरूर आप साथ में याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि तटस्थ रंग कौन सा है। ठीक है, तटस्थ रंग कौन सा है? तो फ्रेंड्स देखिए तटस्थ रंग आपका दो होता है। ठीक है, कौन कौन सा होता है? देखिए आपका सफ़ेद काला दिया है ऑप्शन में, लाल नीला दिया है, नारंगी पीला दिया है या कोई नहीं। तटस्थ रंग जो होता है फ्रेंड्स दो होता है और ये होता है आपका सफ़ेद और काला होता है। इसका सही जवाब होगा ए। तटस्थ रंग कितने हैं? सफ़ेद और काला होते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि हरा रंग नेत्रों पर कौन सा प्रभाव डालता है? ठंडा डालेगा, सामान्य डालेगा या गर्म डालेगा, या कोई प्रभाव नहीं डालता है। देखिए फ्रेंड्स हरा रंग जो होता है ठंडा रंग होता है, तो आग पे कैसा प्रभाव डालेगा? ठंडा डालेगा। तो इसका सही जवाब होगा ए। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे द्वितीय रंग कौन सा होता है? तो फ्रेंड्स इसके साथ में पहले याद रखिएगा, ऑप्शन आप देख लीजिए। देखिए आपको बताते हैं कंसेप्ट। द्वितीय रंग जो होते हैं तीन होते हैं, जिसमें से आपका क्या होता है, एक हरा तो है ही। अब इसमें ऑप्शन में बताना है कि इसमें से कौन सा द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। तो फ्रेंड्स देखिए आपका लाल जो होता है प्राथमिक रंग है, नीला क्या है प्राथमिक रंग है, और पीला क्या है प्राथमिक रंग है। इसका मतलब जो आपको बच रहा है ये वाला ऑप्शन ए नारंगी, ये द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है, आप इसको याद रखिएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि किस पेंसिल से खींची गई रेखाएं सर्वाधिक हल्की बनाई जाती है। देखिए फ्रेंड्स इसका भी कंसेप्ट देख लीजिए। देखिए जब हल्का कहेगा तो इसको वन एच, टू एच, तीन H, dot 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 कर नाइन एच तक। जब इधर से इधर हम बढ़ेंगे फ्रेंड्स ना, तो वह क्या होगा, रेखाएं हल्की बनी बनती चली जाती है। यानी कि इसमें पूछे सबसे हल्का कौन बनाएगा पेंसिल, नाइन एच से सबसे हल्का बनता है। अब ऑप्शन के अनु, अनुसार देख लीजिए। देखिए अब बी दिया तो ये तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता, ये भी बी दिया तो ये भी नहीं, बी दिया तो ये भी नहीं, ये बच रहा है आपका ऑप्शन में टू एच। देखिए एच से हल्का बनता है और बी जो होता है उससे आपका रेखाएं काली बनती है। ठीक है, चलिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। यहाँ पे देखिए आपका तेईस नंबर का कि पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है। जिस प्रकार आपको फ्रेंड्स बताएं सफ़ेद का विरोधी रंग काला होता है, उसी तरह पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है। ऑप्शन है लाल होता है, आसमानी होता है, हरा होता है या नीला होता है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का सही जवाब होगा डी, यानी पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा है, नीला है। ठीक है, अब आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि प्रिज्म में कुल कितने रंग होते हैं। देखिए फ्रेंड्स जो प्रिज्म होता है तो प्रिज्म में कितने रंग होते हैं, सात रंग होते हैं। इसके साथ आप याद रखिएगा कि ओस्टवाल्ड में कितने रंग होते हैं, तो ओस्टवाल्ड में कितने रंग होते हैं फ्रेंड्स, आठ रंग होते हैं। फिर इसके साथ आप याद रखिएगा कि ओस्टवाल्ड के साथ साथ आप याद रखिएगा कि जो इंद्रधनुष होता है, इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। देखिए प्रिज्म में सात रंग, ओस्टवाल्ड में आठ रंग और इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि तटस्थ रंग कितने होते हैं। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं, ऑप्शन देख ले, दो तीन चार पाँच होते हैं। देखिए तटस्थ रंग जो होते हैं फ्रेंड्स ना, तो आपके दो होते हैं। कौन कौन सा? सफ़ेद और काला जो होते हैं आपके कौन सा होता है? तटस्थ रंग होता है, जिसका सही जवाब होगा आपका ए। चलिए अगले सवालों को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका छब्बीसवां नंबर का सवाल है कि ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं। तो अभी फ्रेंड्स बताएं कि ओस्टवाल्ड में कितने होते हैं? आठ रंग होते हैं। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं फ्रेंड्स? तो सात होते हैं। प्रिज्म में कितने होते हैं? सात रंग होते हैं। तो ओस्टवाल्ड में हो गया आठ रंग। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। यहाँ पे देखिए आप, आलेखन का सर्वप्रथम महत्व क्या है? ऑप्शन है वस्तु को आकर्षक आकर्षक बनाना, वस्तु को उपयोगी बनाना, वस्तु को कीमती बनाना, वस्तु को टिकाऊ बनाना। देखिए फ्रेंड्स जो आलेखन हम बनाते हैं तो देखते हैं कि साफ सुथरा बनना चाहिए जिससे लोग उसके तरफ क्या हो, आकर्षित हो। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए होगा। तो आलेखन का सर्वप्रथम महत्व जब देखा जाता है तो वस्तु को आकर्षक बनाता है। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। यहाँ पे देखिए आप अट्ठाईसवां नंबर का कि निम्न में से कौन सा आकार आलेखन के लिए उपयुक्त नहीं होता है। देखिए वृत्त, वर्ग, त्रिकोण या कोण। देखिए फ्रेंड्स आपको जो वृत्त होता है इसमें भी हम आलेखन बनाते हैं, वर्ग जो होता है इसमें भी आलेखन बनाते हैं, त्रिकोण मतलब त्रिभुज जो होता है इसमें भी आलेखन बनाते हैं, लेकिन कोण से हम कोई आलेखन नहीं बनाते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी, इसलिए कि यहाँ पे पूछा नहीं है। ठीक है, आलेखन के लिए कौन सा प्रयोग नहीं करते हैं? तो कोण का प्रयोग नहीं करते हैं, जबकि वृत्त का, वर्ग का, त्रिकोण का प्रयोग करते हैं। ठीक है, वृत्त कोण का प्रयोग नहीं करते हैं। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है उनतीस नंबर का। देखिए कि उत्तर प्रदेश में राज्य ललित कला अकादमी कहाँ है? तो फ्रेंड्स देखिए अब उत्तर प्रदेश में राज्य ललित कला अकादमी कहाँ पे है? तो इसका सही जवाब होगा आपका बी। ठीक है फ्रेंड्स, आप इतने प्रश्नों को आप जरूर देख के जाएं, सभी का व्याख्या भी हम ठीक ठाक से किए हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो और आपका कल पेपर जो होने वाला है कला का सबसे अच्छा जाए, बेस्ट ऑफ लक कला के लिए। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।